हाय फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Technical arun में। दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद एक वीडियो हम लेके आए हैं। व्यस्तता के कारण हम आपके लिए वीडियो नहीं ला सकते हैं, इसके लिए हमें खेद है, लेकिन हम आपको जैसे जैसे हमारे पास समय मिलता है आपके लिए वीडियो बनाते हैं। दोस्तों, ये TCL की LED TV है और इसको फ़िलहाल मैंने रिपेयर कर दिया है, लेकिन मैंने सोचा आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दें, क्योंकि हमें काफ़ी मैसेजेज आते रहते हैं, लोग पूछा करते हैं, तो जैसे भी हमें समय मिलता है आपके लिए वीडियो बनाते हैं। दोस्तों, यहाँ पे एक buck converter मैंने लगाया हुआ है और ये buck converter लगा के मैंने LED TV को रिपेयर किया। इसमें प्रॉब्लम क्या थी, स्टैंड बाई थी, रेड LED जो इसकी होती है ग्लो हो रही थी, बट बटन दबाने पे ये ऑन नहीं हो रही थी, इसमें यही प्रॉब्लम थी। तो इसको ठीक करने के लिए यहाँ पे दोस्तों एक buck converter लगाया है। LED TV repairing में दोस्तों मेन इंपॉर्टेंट जो होता है buck converter ही होता है। दोस्तों ये कॉयल दोनों मैंने आपको यहाँ दिखाई, एक यहाँ पे लगी है और ये कॉयल है, तो इन कॉयलों पे सप्लाई चेक करनी होती है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे हमारे द्वारा बनाई जाने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो ये दोस्तों चैनल के बगल में छोटी छोटी आईसी लगी होती हैं और ये अक्सर डस्ट के कारण ये आईसी हो जाती है ख़राब, और इन आईसी ख़राब होने की वजह से हमारी कोई एक सप्लाई नहीं बनती है, तब भी LED TV हमारी स्टैंड बाय रिलीज नहीं करती है या टीवी हमारी नहीं ऑन होती है। तो कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इतनी छोटी सी आईसी थोड़ा सा लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और हमारे पास जब buck converter आसानी से हमें मार्केट में मिल जाता है तो इसको लगा के हम आसानी से सप्लाई को रिपेयर कर सकते हैं। जहाँ भी दोस्तों जितने वोल्ट की सप्लाई चाहिए वहाँ पे ये buck converter में मल्टीपर्पज़ सप्लाई होती है, तो इस मल्टी पर्पज़ buck converter को लगा के हम इसे रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ मल्टीमीटर लगा के दिखा देता हूँ, 3.3 वोल्ट की सप्लाई है। यहाँ पे दोस्तों दूसरी कॉयल लगी हुई है, यहाँ पे कोई सप्लाई नहीं है, मिली वोल्ट में बता रहा है। और यहाँ पे भी दोस्तों कोई सप्लाई नहीं आ रही है, क्योंकि 3.3 हमारी दोस्तों रिलीज हो रही है। यहाँ पे 12 वोल्ट जो मैंने buck converter लगाया हुआ है, यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई हमें मिल रही है। और इसका दोस्तों जो आउटपुट वाला एरिया है वहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारा ग्राउंड हो गया। यहाँ पे दोस्तों जंपर शॉर्ट करने के लिए ऑप्शन दिया होता है, लिखा हुआ होता है 1.2, 1.3, 1.5, 5 वोल्ट तक का सप्लाई ये 12 वोल्ट इन करता है और 5 वोल्ट तक का आउटपुट कर देता है। तो जो हमें सप्लाई चाहिए होगी इसको शॉर्ट कर देंगे और हमें उतनी सप्लाई आउटपुट पे मिल जाएगी। तो फिलहाल मैंने दोस्तों यहाँ पे इसको एक शॉर्ट किया हुआ है 1.1 वोल्ट की सप्लाई के लिए जंपर को 1.25 के आसपास यहाँ पे रीडिंग आ रही है, विदाउट लोड है अभी। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जंपर लगा के और ये buck converter को मैंने लगा दिया है।
अभी buck converter लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे टीवी को मैंने स्टैंड बाई रिलीज़ कर दिया और टीवी हमारी ऑन है अब जैसा कि देख पा रहे हैं। और अब इस कॉयल पे हम दोबारा सप्लाई चेक करेंगे क्योंकि स्टैंड बाई ऑन होने के बाद भी यहाँ पे, बाद ही यहाँ पे सप्लाई आती है। तो 1.5 यहाँ पे आ गई है, इसका मतलब हमारा सेट अच्छी तरीके से ऑन हो गया है, स्टैंड बाय रिलीज हो चुकी है। बाकी भी जितनी भी कॉयल होती है जहाँ जहाँ सप्लाई आती है स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद वहाँ पे हमें सप्लाई प्राप्त होने लगी। तो कुछ इस तरीके से 1.1 की जो मेन आईसी को हमारी सप्लाई जाती है 1.12 की, वो सप्लाई अगर नहीं जाएगी दोस्तों, यहाँ पे लोड क्या लोड पर देख रहे हैं 1 वोल्ट के आसपास यहाँ पे 1.14 करके सप्लाई है, 04 करके। तो यहाँ पे हमारे मेन आईसी को ये सप्लाई वोल्टेज मिलने लगी। जब हमारी मेन आईसी को ये वोल्टेज प्राप्त होती है तभी हमारी जो मेन आईसी होती है वो सप्लाई रिलीज़ करती है। तो ये सप्लाई हमें यहाँ पर रिलीज हुई और सेट हमारा देख रहे हैं 100% ऑन हो चुका है, सेट हमारा सही हो चुका है। इस तरीके की अगर किसी कॉयल पे कोई आईसी मिसिंग है या आईसी जली हुई है, वहाँ पे छोटी जो आईसी लगी होती है, तो ये buck converter लगा के दोस्तों सेट को रिपेयर कर सकते हैं। Thank you.